Hindi cinema three idiots जिस किरदार से प्रेरित था, इंस्पायर्ड था, वो थे Sonam Wangchuck. Sonam Wangchuck इस वक्त मेरे साथ दिल्ली में हैं और एक अजीबो गरीब आप कह सकते हैं दावा कर रहे हैं कि अगर केंद्र सरकार से लद्दाख के लोगों के साथ जो बातचीत चल रही है वो फेल हो जाती है, विफल हो जाती है, तो फास्ट ऑन टू डेथ यानी कि आमरण अनशन करेंगे। अब उन्हीं से समझते हैं आखिरकार एक एजुकेशन रिफॉर्मिस्ट, क्लाइमेट एक्टिविस्ट को इस तरह का दावा करने की जरूरत क्यों पड़ रही है।
जी नमस्कार, धन्यवाद लद्दाख की आवाज़ सुनने के लिए। मैं एजुकेशनिस्ट या एक्टिविस्ट से ज़्यादा पर्यावरण कार्यकर्ता, एनवायरमेंटलिस्ट के तौर पर देखता हूँ, क्योंकि लद्दाख जिस तरह से यूटी बनने के बाद खुल गया है, उससे हिमालय के पर्यावरण पर बहुत बड़ा असर पड़ सकता है। जब यूटी बना, उस तरफ बात जाती है, तब लद्दाख के लोगों की बहुत उम्मीदें थी। पहला तो ये था कि इस यूटी में लेजिस्लेटर होगी, असेंबली होंगी, वो भी नहीं है। ये सिर्फ एक तरह का गवर्नर्स रूल वाला यूटी है। दूसरी बात की संरक्षण, जो हिमालय की जनजातीय सभ्यताएं हैं या फिर जो संवेदनशील पर्वत हैं, ग्लेशियर्स हैं, उनकी संरक्षण सब उम्मीद कर रहे थे कि सिक्स शेड्यूल में होगा संविधान के भारतीय, और इसका आश्वासन सरकार ने भी दिया था कि हम सिक्स शेड्यूल में ही आपका संरक्षण करेंगे, क्योंकि ये संरक्षण ऐसे जगहों को दिया जाता है जहां पर ट्राइबल पॉपुलेशन, जनजातीय जनसंख्या 50% के लगभग हो, और लद्दाख में 97% जनसंख्या जनजातीय है। तो आप देख सकते हैं कि भारी सभाओं में हमारे मंत्रियों ने दिल्ली से आकर आश्वासन दिया, फिर नेशनल कमीशन फॉर एसटी उनके मिनट्स में है कि लद्दाख को इसी में संरक्षण दिया जाएगा। फिर जैसे मेरे पास ये मैनिफेस्टो है, 2019 में हमारे संसदीय चुनाव में नंबर 3 पर था सबसे ऊपर कि लद्दाख को छठवें शेड्यूल में संरक्षित किया जाएगा, पार्टी का, हमारे जो रूलिंग पार्टी है। उसके बाद उससे भी प्रतिष्ठित इलेक्शन चुनाव हैं लद्दाख के पर्वतीय हिल काउंसिल के, उसमें तो नंबर 1 पर है constitutional safeguard for Ladakh under six schedule. तो ये कोई मनगढ़ंत कोई बात नहीं है, ये भारतीय संविधान की है, किसी चीन पाकिस्तान की नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, सरकार का अपना आश्वासन बल्कि वचन है। तो उसके बाद जब ऐसा हुआ तो लोग बहुत खुश थे। आपने देखा होगा यूटी के बाद लोग कितने खुश थे, क्योंकि यूटी भी मिला और संरक्षण का भी वादा हुआ। और देखते देखते महीनों साल के बाद ये खामोशी सी हो गई। उसके बाद फिर नाराज़ होने लगे अगर हम ये वचन याद भी दिलाएं। तो फिर अब अब चार साल हो गए हैं और इस पे कुछ भी अमल नहीं हुआ है जो, और फिर संरक्षण नहीं हो तो डर ये है लोगों का कि कुछ हुआ उन चार सालों में जो सरकार पीछे हट गई। तो लोगों का अनुमान ये है कि कुछ ऐसे औद्योगिक या खनन के लॉबीज हैं, गुट हैं, जो सरकार पर दबाव डाल रही है कि आप Ladakh के पहाड़ों को संरक्षित न रखें, ऐसा करेंगे तो हमारे खेलने का मैदान नहीं रहेगा, क्योंकि उन्हें पैसा दिखता है खनन से, इंडस्ट्री से, तो इसलिए वो Ladakh को न संरक्षित करने के लिए सरकार पर दबाव डाल रहे हैं, ऐसा हमें समझ आता है। अब जो मैं आमरण अनशन की बात करता हूँ, मैं अकेला नहीं, Ladakh में सैकड़ों लोग अनशन के लिए निकलने वाले हैं। सबसे वरिष्ठ नेता Ladakh के सम्मानित थुपस्तान सेवांग जी हैं, वो खुद आमरण अनशन पे हैं। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? हमारा ये मान, मानना है कि लोकतंत्र में आवाज़ बहुत ज़रूरी है। बच्चा न रोए तो माँ तक दूध नहीं देती, तो लोकतंत्र में तो जनता का आवाज़ बहुत ज़रूरी है। तो जो लॉबीज, जो गुट सरकार पर दबाव डाल रहे हैं, उसके बराबर का तो हमें आवाज़ उठाना ही चाहिए, ताकि सरकार को मदद हो हमारी तरफ से कि वो निर्णय अच्छा ले सकें। नहीं तो हम चुप रहें और दबाव उधर से आए तो सरकार गलत फैसले ले सकती है। तो हमारा इक्वल एंड अपोजिट आवाज़ उठाना बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए।
लेकिन सर इसमें एक, एक डाइकॉटमी मुझे लगता है, अब दर्शकों को हो सकता है लगेगा खासतौर पे कि एक तरफ आपकी जो तीन मांग है, मुख्य मांग जो है, स्टेटहुड का, उसके साथ सिक्स शेड्यूल का और फिर एम्प्लॉयमेंट का। आप कह रहे हैं कि कोई लॉबी है, कॉरपोरेट सेक्टर है, माइनिंग माफिया है जिसकी वजह से ये फुलफिल नहीं हो रहा है डिमांड, और दूसरी तरफ आप नौकरियों का की मांग कर रहे हैं। तो जब आप सिक्स शेड्यूल या माफिया की तरफ, एक कॉरपोरेट लॉबी की तरफ रादर, तो कहाँ से एम्प्लॉयमेंट जनरेशन कहाँ से होगा?
जी जी, पहली बात तो ये सिक्स शेड्यूल है जो हम मांग रहे हैं संरक्षण के लिए पर्वतों के, पर्यावरण के। अब दो जवाब हैं आपका। एक तो ये है कि हम जॉब्स के लिए, पैसे के लिए, वो भी आज की पीढ़ी के लिए और कुछ ही लोगों के लिए अपने बच्चों का भविष्य नहीं सौदा कर सकते हैं, हाँ? अंधाधुंध विकास के नाम पर विनाश करें, जैसा हम देख रहे हैं हिमाचल प्रदेश में क्या हो रहा है एक बारिश के साथ, उत्तराखंड में क्या हो रहा है, सिक्किम में, दार्जिलिंग में। तो हम नहीं चाहते हैं कि हम जॉब और पैसे के लिए कल के साथ सौदा करें, पहली बात। दूसरी बात, ऐसा भी नहीं है कि सिक्स शेड्यूल आने से इंडस्ट्रीज रुक जाएंगे या डेवलपमेंट रुक जाएगा, ऐसा कतई Ladakh के लोगों का सोच नहीं है कि हम उसे बंद कर दें।
इंडस्ट्रीज आ सकती हैं, बल्कि माइनिंग भी आ सकती है। सिक्स शेड्यूल सिर्फ ये कहता है कि स्थानीय जो लोग हैं, जनजातीय लोग, उनके समन्वय के बिना कुछ ना हो। तो इसलिए सिक्स शेड्यूल में, एक मिनट, इसलिए सिक्स शेड्यूल में ऐसे ऑटोनोमस काउंसिल्स बनते हैं जिनके पास लॉ मेकिंग पावर्स होते हैं। तो उनके समन्वय से कोई भी इंडस्ट्री, कोई भी माइनिंग हो सकता है, मगर बिना लोगों से पूछे, जैसे अभी है, एक एलजी कुछ भी निर्णय कर सकते हैं। उनके लिए तो आसान है निर्णय करना, वो तीन साल रहेंगे, मगर उसका खामियाजा हमारे लद्दाख के लोगों को पीढ़ियों तक भुगतना पड़ेगा। तो सिक्स शेड्यूल यही कहता है कि स्थानीय लोगों से समन्वय हो तो इंडस्ट्री आ सकती है, जॉब्स हो सकते हैं।
इससे इससे स्पीड स्लो नहीं हो जाएगा, स्लो डाउन नहीं हो जाएगा? मैं बस एक काउंटर
देखिए, फास्ट होने से भी क्या फ़ायदा है। अब देखिए हिमाचल प्रदेश में क्या हो रहा है, उत्तराखंड में क्या हो रहा है, फास्ट हो गया, लेने के देने पड़ जाएं। अगर एक पीढ़ी फायदा ले, दूसरी पीढ़ी का सारा बजट उसी को सुधारने में चला जाए, ये कहाँ की समझदारी है। ये फास्ट पेस प्रोग्रेस ने तो आज पृथ्वी को ही विनाश के कगार पर खड़ा कर रखा है ना। तो इसलिए when you don't know where you are going, slower you go is the better. <laughs> जब हमें पता ही नहीं है हम कहाँ जा रहे हैं, हम बहुत विनाश कर रहे हैं, तो थोड़ा स्लो होना भी अच्छा है, सोच समझ के। और हम क्या कह रहे हैं कि जनता से समन्वय के साथ, अंग्रेज जो भी मनचाहा भारत में करते थे, अब जब भारत में अपनी सांसद है, संसद है, तो वो सोच समझ के करेंगे, फास्ट जाएंगे या स्लो जाएंगे। अगर ये काउंसिल फास्ट जाना चाहें तो उन्हें कोई नहीं रोकता है, स्लो जाएं, समन्वय से जाएं तो शायद अच्छा जाएं।
मुझे मुझे आपकी बातचीत से ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं एक जो फ्रस्ट्रेशन है leh Ladakh के लोगों के अंदर, वो इस वजह से भी है शायद कि अब इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स नहीं रहे, बाइफर्केशन के बाद आपके पास अपने लोग नहीं हैं जिन पे गुस्सा जाहिर कर सकते हैं, मांग कर सकते हैं, और एक बाबूशाही या जो ब्यूरोक्रेसी है उसकी वजह से ये फ्रस्ट्रेशन ज़्यादा डेवलप हो रहा है।
जी जी जी, दो स्तर पर है। एक नीचे के स्तर पर जो काउंसिल है, परिषद है पर्वतीय, हाँ, जो सिक्स शेड्यूल में मिलते हैं, वो नहीं है और संरक्षण नहीं है ऐसा कि उनसे पूछताछ के बाद की जाएगी। दूसरा, ऊपर के स्तर पर पहले जब जम्मू कश्मीर में थे तो चार एमएलएज होते थे जो जाके चीफ मिनिस्टर चुनते थे, उनमें से एक ज़्यादातर कैबिनेट मिनिस्टर रहते थे जो लद्दाख के बारे में सोचते थे और कदम उठाते थे। अभी वो सब खत्म हो गया। एक तरह से लद्दाख ने खोया ज़्यादा, लोकतंत्र के हिसाब से देखें तो अभी कुछ भी प्रतिनिधित्व नहीं है। एक एमपी है, वो भी साठ हजार स्क्वायर किलोमीटर के, जो कि भारत के राज्यों से बड़ा है लद्दाख, और जनसंख्या के स्तर पर एक एमपी, एक एमपी इतने बड़े इलाके के लिए तो प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता है।
इसलिए दो की मांग हो
जी, वो भी मांग हो रही है, जी।
ठीक है। आ, लेकिन सर ये कुछ लोग कहेंगे क्योंकि आपके सांसद बहुत वोकल रहे हैं संसद के अंदर और ये तर्क दिया जा सकता है कि अगर ऐसी मांग होती तो संसद भवन के अंदर इस इस बात को उठाया जाता, ऐसी मांग होती तो वो रिफ्लेक्ट करता आवाज़ में। तो ये आर्गुमेंट ज़रूर दिया जाएगा कि कुछ चुनिंदा लोगों के हितों के लिए इस तरह की मांग उठाई जा रही है और लेह लद्दाख के जो आम लोग हैं, आम जनमानस है, उनकी मांग नहीं है। उस पर क्या कहेंगे?
ऐसा ही कहा गया था, खासकर सिक्स शेड्यूल और स्टेटहुड के बारे में, कि ये कुछ ही लोगों की मांग है। जो दबाव मैं कह रहा था, औद्योगिक गुट या इंडस्ट्रियल माइनिंग लॉबीज, वो कुछ स्थानीय नेताओं के साथ ये कहने लगी, ये इम्प्रेशन देने लगे ऊपर सरकार को कि इन पे ना जाइए, ये कुछ ही लोगों की मांग है। तो लद्दाख के लोगों ने, जनसाधारण ने इतने बड़े संख्या में तीन फरवरी को सड़क पे, पोलो ग्राउंड पर आकर नंबर्स में दिखाया कि ये कुछ लोगों की नहीं है, आप गलतफहमी में ना जाएँ, ये पूरे लद्दाख की मांग है। इसी के लिए तीन फरवरी को पिछले आपने देखा होगा वीडियोस, तीस हजार के करीब लोग, मतलब एक डेढ़ लाख तो लेह डिस्ट्रिक्ट की ज़िले की आबादी है, उसमें से तीस हजार लोग बाहर आ खड़े हुए, तो यानी कि वयस्क आबादी के एक तिहाई। तो ये यही दर्शाने के लिए आए कि ये मांग सभी लोगों का है और इस पर, और वैसे भी ये सरकार का ही वचन है।
वही प्रश्न मैं चाहता मैं जल्दी से जल्दी से मैं आपसे ये भी समझना चाह रहा था आ, कई राउंड्स की बातचीत हो चुकी है। अब जो दोनों गुट हैं लेह अपेक्स बॉडी और केडीए जो है उसकी सरकार के साथ बातचीत हो रही है दिसंबर 2023 से बातचीत शुरू हुई। तो मामला कहाँ अटक रहा है? क्यों Sonam Wangchuck जैसे जो एक्टिविस्ट हैं जो लोकल्स हैं उनको ये कहना पड़ रहा है कि आमरण अनशन करेंगे?
जी, जिस तरह से टाल मटोल, डिली डैलिंग कहते हैं, होता आया है, उससे ये संगीन होता जा रहा है। अब सरकार का तो काल भी ख़त्म हो रहा है, इलेक्शंस आ रहे हैं। तो ये बात 2019-20 में शुरू हुई, उसके बाद चार पांच मीटिंग्स हुए लद्दाख के नेताओं के साथ, मगर आखिर में चार साल बाद 2000 अभी उन्नीस में चार दिसंबर को पहला हाई पावर कमेटी एक गठन किया सरकार ने, नित्यानंद राय जी जो राज्य गृह मंत्री, गृह राज्य मंत्री उनकी अध्यक्षता में उसका मीटिंग हुआ। तो उससे बहुत उम्मीदें थी लोगों की कि अब आखिर में जाके चार दिसंबर को तो कुछ निर्णय होगा। लद्दाख से पांच नेता जहाज लेके इतने दूर आए और पचास मिनट में उनको ये बताया गया कि आप ये सारे मांगे लिखित में दीजिए। तो लोग बहुत नाउम्मीद हुए कि लिखित में ही मांगना था तो पहले ही लेके आओ कह देते, तो ये टाल मटोल लगा। फिर आखिर में डेट दिया गया 19 फरवरी का, 19 फरवरी को आप लिखित में लेके मिलने आए। फिर सारे नेता लिखित में लेके आए, तो उसके बाद वो सिक्स शेड्यूल और स्टेटहुड पर तो बात ही नहीं कर रहे थे। आपके काउंसिल को हम फाइनेंशियल पावर देंगे जिसकी उनको ज़रूरत नहीं है, वो तो संरक्षण की बात करें। आखिर में आखिर में घंटों के बाद उन्होंने कहा अब हम एक और मीटिंग करेंगे 24 फरवरी को, शनिवार को, जिसमें हम जो न्याय के विद्य हैं, लीगल एक्सपर्ट्स, उनको भी लाएंगे और हम देखेंगे आपकी मांगों में क्या किया जा सकता है। तो लीगल एक्सपर्ट्स के लिए आप 24 फरवरी को आए। अब 24 फरवरी पिछले दिनों वो फिर आए, फिर देखते हैं लीगल एक्सपर्ट्स हैं ही नहीं, गृह राज्य मंत्री भी नहीं है, जो होम सेक्रेटरी है वो भी नहीं है, नीचे के स्तर पे हुआ और बोले कि अब हम लीगल एक्सपर्ट्स के साथ अगला मीटिंग करेंगे अगले हफ्ते में। तो लोगों की नाउम्मीदी बढ़ती जा रही है क्योंकि अब सरकार का काल खत्म होगा तो अगली सरकार कौन होगी, वो पिछले के वादों का जिम्मेवारी उठाएगी कि नहीं, ये तो नहीं कह सकते। इसलिए लोग चाहते हैं कि इसी काल में निर्णय हो या लिखित अश्योरेंस, आश्वासन मिले।
यही मैं आपसे सवाल पूछना चाह रहा था इनफैक्ट आखिरी में कि इस तरह की बातचीत में एक लंबा समय लगता है, ये आप भी जानते हैं, तो इतनी हड़बड़ी क्यों है, हड़बड़ाहट क्यों है? दिसंबर में हाई पावर कमेटी बनी है, तो अचानक से अब क्या ऐसा डर आपको सता रहा है कि जल्दी से जल्दी एक लीगल कमिटमेंट आप चाह रहे हैं, रिटन कमिटमेंट चाह रहे हैं सरकार की तरफ से?
ये जल्दी है ही नहीं ना सर, 2019-20 से चला आ रहा है, जिसके बुनियाद पर चुनाव जीते गए, उस चुनाव में जो चुने गए प्रतिनिधि हैं उनका काल खत्म हो रहा है, सरकार का काल खत्म हो रहा है कुछ ही हफ्तों में। अब ना मांगे तो कब मांगे फिर? अगले सरकार तो कह सकती है ये तो हम नहीं हैं, जिन जिन्होंने वादा किया उनसे बात कीजिए। तो ये तो लोगों का हक है ना, वो आवाज़ उठाए। और मैं नहीं चाहता निजी स्तर पे, मैं नहीं चाहता कि हिमालय के ये पर्वत, ये ग्लेशियर्स कुछ बाजों और बेड़ियों के हाथ लगे और उसका ऐसा शोषण हो, विनाश हो कि पूरे भारत पर इसका असर पड़ेगा। आपको मालूम होगा हिमालय के ग्लेशियर से 200 करोड़ लोगों का पानी निर्भर है, हाँ? दुनिया का एक चौथाई आबादी। तो इन ग्लेशियर्स को, इन पर्वतों की संरक्षण करना मेरी ही नहीं, Ladakh के लोगों की नहीं, बल्कि आप सबका एक दायित्व बनता है। आप कल को क्यों बेच रहे हैं आज के मुनाफे के लिए? तो मैं तो चाहता हूं कि मैं ही अनशन पे न रहूं, आप लोग भी अपने अपने शहरों में अगला अगर वार्तालाप फेल होता है तो पूरे देश में सच्चाई का साथ देने की ज़रूरत है। ये सिर्फ Ladakh के पर्वतों की संरक्षण की बात नहीं है, अभी तो ये सत्य के संरक्षण की बात भी है। जब हमारे नेता वादे करते हैं तो उन वादों को बराबर कराना भी जनता का हक है, दायित्व है। नहीं तो अगले सालों में सब नेता ऐसे ही वादे करेंगे। और अगर Ladakh ने अपना हक मांग कर पूरा करवाया वादा, तो फिर कोई भी नेता ऐसे बिना सोचे समझे वादे नहीं करेंगे, करेंगे तो निभाएंगे, ये हम चाहते हैं।
आप क्या कह रहे हैं कि 2024 के चुनाव में अगर ये वादे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट क्योंकि अगर लग जाता है तो ये सबसे बड़ा इशू स्टेटहुड, सिक्स शेड्यूल और एम्प्लॉयमेंट, ये तीन मुद्दे कोर इशू होंगे आपके लिए आपके चुनाव में।
मुझे Ladakh के चुनाव से उतना मतलब नहीं है, मैं तो चाहता हूं कि भारत के चुनाव में ये मुद्दे बने, क्योंकि देखिए भारत के चुनाव में एक बड़ा मुद्दा बनने वाला है, जैसे राम मंदिर बना, बहुत अच्छी बात है, राम जैसे चरित्रवान भगवान पे मंदिर बना, मगर हम सोचते हैं, मैं सोचता हूं कि मंदिर फिर मूर्ति और ईंटों से नहीं, आदर्शों का अगर पालन करें। राम के आदर्श क्या थे जो मर्यादा पुरुष कहते हैं? मैंने तो ये पढ़ा कि रघुकुल रीति सदा चली आए, प्राण जाए पर वचन ना जाए। तो राम राज्य तब होगा जब वचन का इतना ही सीरियसनेस होगा जितना राम को थी। तो मैं चाहता हूं कि ये सरकार अपने ही आदर्शों पर खरा उतरे, अपने ही नज़रों में न गिरे और वचन पूरा करें, ना कि वचन वो पूरा ना करें और प्राण हमारे जाएं अनशन में। तो इसलिए हम अनशन कर रहे हैं कि एक का प्राण जाए आपके वचन पूरा होने में, अगर किसी की प्राण जाए तो वो हमारे प्राण जाए। देखिए जो अनशन का तरीका है बहुत सुंदर है, गांधी जी ने दिखाया है ये रास्ता। किसी और पे हम दुख नहीं दे रहे हैं, पीड़ा नहीं दे रहे हैं, जैसे आतंकवादियों की तरह। हम खुद पे पीड़ा दे के ध्यान आकर्षित करेंगे सरकार का कि आपके वचन आपको याद दिलाना चाहते हैं।
हम चाहेंगे कि ऐसी स्थिति ना हो, लेकिन आखिरी सवाल है मेरा ये, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए Ladakh स्पेशल रहा है, जिस तरह से धारा 370 हटाने के बाद तमाम चीज़ें हुई और जो उत्साह Ladakh के लोगों में दिखा, तो क्या आप लोग जो बातचीत कर रहे हैं Ladakh के लोगों के बिहाफ पे, जो ये दावा कर रहे हैं कि आमरण अनशन करना पड़ेगा, क्या उन्होंने प्रधानमंत्री से भी अपनी तरफ से कोई अपील रखी?
जी, हम प्रधानमंत्री का बहुत सम्मान करते हैं। मैं खुद तो एक पर्यावरण कार्यकर्ता के रूप में जो उन्होंने दुनिया को रास्ता दिखाया, बहुत से international solar alliance, mission life, ऐसे चीज़ें जिसके लिए मैं बहुत इज्जत करता हूँ। मगर इस मुद्दे पे हम सोचते हैं कि प्रधानमंत्री के ध्यान में कितना है मुझे नहीं पता है, उम्मीद करते हैं अब तक तो उनके ध्यान में भी आया होगा, मगर हम चाहते हैं कि वो इज्जत बरकरार रहे, पूरे देश का रहे। नहीं तो ऐसा लगेगा कि मतलब जब करने पे आए तो वो चूकते हैं, क्योंकि जैसा मैंने कहा सत्य के आधार पर चुनी हुई ये सरकार है। आपको याद होगा 2011-12 में इंडिया अगेंस्ट करप्शन इतना बड़ा मूवमेंट हुआ जिसका पूरा लाभ बीजेपी सरकार को हुई और वो 14 में सरकार बना पाए। तो अब वही आदर्श हैं सत्य के, तो उन पे उन्हें खरा उतरना होगा, नहीं तो करप्शन बहुत बढ़ जाएगा, क्योंकि सच की कोई वैल्यू नहीं रहेगी। मैं ये कहता हूँ बहुत बार, भारत में हर चीज़ की कमी नहीं है, कमी है तो विश्वास की, भरोसे की, ट्रस्ट डेफिसिट जिसे कहते हैं। तो सरकार का लोगों पर भरोसा ना होना, लोगों का सरकार पर भरोसा ना होना, तो एक कदम पहला है कि जो आप वादा करते हैं उसे तो पूरा करके दिखाइए, तो फिर हम माने कि सच में सत्य की जीत होगी।
बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और उम्मीद करते हैं कि जो भरोसा leh Ladakh के लोगों को बातचीत पर है वो बना रहे और Sonam Wangchuck जैसे लोग जो एक्टिविस्ट हैं Ladakh से, उन्हें आमरण अनशन जैसी स्थिति करने की जरूरत ना पड़े। उम्मीद यही है कि बातचीत से हल निकले। वीडियो सहयोगी अंकित सिंह के साथ मैं अमित भारद्वाज, दिल्ली, आज तक।